Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 19th of October 2021. तो गाइज आज है तारीख 19 अक्टूबर 2021 और है ट्यूसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे, एक बार देख लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करना है आज के इस वीडियो में। सबसे पहला आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। हम बात करेंगे medical termination of pregnancy rules 2021 के बारे में। आपको मालूम होगा हमारे पास एक बहुत पुराना एक्ट है इसी मेडिकल टर्मिनेशन को लेकर। अब उस एक्ट के अंदर अमेंडमेंट किया गया, उसके अंदर चेंजेस करे गए हैं, तो डिस्कस करेंगे क्या चेंजेस किए गए हैं। अब ये नए रूल्स क्या हैं, मतलब किसी अगर एक तरीके से महिला है उनको एबॉर्शन करवाना है तो वो कौन सी महिला एबॉर्शन करवा पाएंगी और क्या क्या रीजंस है उसके, वो यहाँ पर डिस्कस किए गए हैं। साथ ही साथ इसको लेकर क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो यहाँ पर बताए गए हैं। तो ये कुछ नए रूल्स एंड रेगुलेशंस है, इसके बारे में आपको डिटेल में आज मैं समझाने वाला हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को यहाँ पर यह भी बता देता हूँ, ये जो Daily Current Affairs का वीडियो है ये डेली मॉर्निंग में पाँच बजे अपलोड हो जाता है। यहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर बहुत सारे आर्टिकल्स डिस्कस करते हैं जो कि यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और हर एक आर्टिकल को इतना डिटेल में डिस्कस करते हैं कि इनके रिगार्डिंग अगर कोई भी क्वेश्चन आता है प्रीलिम्स में या फिर मेंस में, दोनों को आप लोग बहुत ज़्यादा ईजिली सॉल्व कर पाओगे। अब आपको फॉर्मेट में बदलाव दिख रहा होगा, बिल्कुल आपको मालूम होगा अभी पिछले कुछ दिनों में हम लोगों ने प्रीलिम्स और मेंस का सेक्शन डिवाइड कर रखा था, तो मैंने यहाँ पर उसको एक तरीके से यहाँ पर ये वाला जो पूरा का पूरा पैटर्न था इसको हटाने की कोशिश की है। जो हमारा पुराना वाला पैटर्न चल रहा था उसी को हम फॉलो करेंगे। देखो हो क्या रहा था ना, बहुत सारे आर्टिकल्स रिपीटेडली आ रहे थे। जैसे ये वाला आर्टिकल है एनहेंसमेंट ऑफ बीएसएफ वाला। अब हुआ क्या था, प्रीलिम्स के अंदर जो भी आर्टिकल था शॉर्ट आर्टिकल, वहां पर बीएसएफ के बारे में समझा दिया और जो लेंथी आर्टिकल था वहां पर उसके एनहेंसमेंट पूरे प्रोसीजर के बारे में समझा रखा है। तो क्या हो रहा था, वही आर्टिकल रिपीटेडली आ रहा है। कभी प्रीलिम्स के आर्टिकल आ रहे थे, कभी आर्टिकल्स नहीं आ रहे थे, मतलब कभी शॉर्ट आर्टिकल्स थे कभी नहीं थे, ऐसा चल रहा था और मुझे अच्छा भी नहीं लग रहा था। तो यहाँ पर क्या है, अभी मैं आपको पूरा फॉर्मेट जो पुराना वाला था उसी को लेकर चलने वाले हैं। जो भी डिटेल्ड आर्टिकल्स होंगे उनका डिस्कशन करेंगे, इंपॉर्टेंट आर्टिकल होंगे उनका डिस्कशन करेंगे और मतलब आपका छूटने वाला डेफिनेटली कुछ भी नहीं है। यहाँ पर आपका कुछ भी नहीं छूटेगा, जैसे मैं पहले भी उसको इंश्योर कर चुका हूँ और अब भी इसी चीज़ को इंश्योर कर रहा हूँ, तो आप लोग उसके लिए बिल्कुल टेंशन फ्री हो सकते हो। यहाँ पर आपका कुछ भी नहीं छूटेगा, सारे आर्टिकल कवर होंगे जो भी न्यूज़ में रहेंगे, ठीक है। और खासकर जो यूपीएससी है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से सारे आर्टिकल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और बात रही क्विज की, देखो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था सर क्विज मत हटाना, क्विज रहने देना और हम लोग को डेली एक मेंस का क्वेश्चन चाहिए। तो बिल्कुल मैंने आपके लिए क्विज कंटिन्यू रखा है और क्विज कंटिन्यू ही रहेगा। प्लस उसके बाद आपको डेली बेसिस पर एक मेंस का क्वेश्चन भी मिलता रहेगा। मतलब सारी चीजें जैसी चल रही थी वैसे ही है, आप एक तरीके से ये देख सकते हो। ओके, अब जो दूसरा वाला आर्टिकल है अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है डिफेंस एंड सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से। यहां पे डिस्कशन किया गया है जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है उसकी पावर्स को इंक्रीज किया गया है। मतलब यहां पर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स कहां पर रहती है? इंटरनेशनल बॉर्डर्स पर रहती है। इंटरनेशनल बॉर्डर्स पर पहले बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के पास बहुत कम जगह हुआ करती थी, नाउ इस जगह को थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है, उसको एनहेंस कर दिया गया है। इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। देन उसके बाद एक आर्टिकल है एंडोसल्फान करके। एंडोसल्फान यहां पर पेस्टिसाइड को मारने के लिए यहां पर इस्तेमाल किया जाता है। तो ये एंडोसल्फान एग्जैक्टली क्या है, इससे कितना ज्यादा नुकसान देखने को मिलता है, कितनी सारी बीमारियां देखने को मिलती हैं, इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बहुत ज्यादा चर्चा में है और इस टाइप के क्वेश्चंस हर साल हम लोग यहाँ पर यूपीएससी के प्रीलिम्स में देख सकते हैं। एक आर्टिकल चर्चा में है इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी को लेकर, और इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी का टॉपिक भी हमारे यूपीएससी सिलेबस के अंदर है, जीएस पेपर वन के अंदर, चाहो तो आप लोग वहां पर देख सकते हो। यहां पे हम बात करेंगे एपीजे अब्दुल कलाम जी के बारे में, क्यों ये चर्चा में है, प्लस इनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्होंने कितना अच्छा कंट्रीब्यूट किया है हमारी सोसाइटी के लिए, कितना कुछ दिया है हमारी सोसाइटी के अंदर, वो भी यहां पर हम लोग समझेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हम जानेंगे adolescent sexual and reproductive health के बारे में। अभी राजस्थान यहां पर एक तरीके से एक रिपोर्ट पब्लिश करी राजस्थान ने, इन्होंने यहां पर कोशिश करी है कि हम लोग आने वाले टाइम पर जो लोग हैं उनकी हेल्थ के ऊपर ध्यान रख सकें, उनकी हेल्थ के ऊपर अगर हम पैसा खर्चेंगे तो आने वाले टाइम पर इसको हम ले, इसका रिटर्न ही मिलेगा, मतलब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलने वाला है। इसको लेकर एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है, बहुत अच्छा आर्टिकल है, इसके बारे में समझेंगे। और लास्ट वाला आर्टिकल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पर बात की गई है क्रिप्स एम टूल के बारे में, जो एमजी नरेगा स्कीम है या फिर Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act scheme है। इस स्कीम के अंदर जो यहां पर एक टूल है क्रिस्प एम टूल का इस्तेमाल किया जाएगा। तो ये टूल क्या है इसको हम लोग समझेंगे, इससे कितना फायदा होगा इसको हम लोग एनालाइज करेंगे। साथ ही साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा एमजी नरेगा स्कीम के बारे में, क्योंकि इस स्कीम के बारे में हर साल कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो मतलब सारे आर्टिकल बहुत ज्यादा आपको जबरदस्त देखने को मिलेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिलेंगे, डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले गाइस अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, चाहो तो यहाँ पर फॉलो कर लेना। अपनी जितनी भी क्वेरीज हैं मुझसे आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय द वे दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को यार लाइक जरूर कर देना। यहाँ पर देखो एक सेकंड भी नहीं लगेगा वीडियो को लाइक करने में, और आप लोग अपना सपोर्ट दिखा सकते हो। और ऐसा सपोर्ट दिखाते भी हो आप लोग डेली बेसिस पर, इससे काफ़ी हद तक मुझे मोटिवेशन मिलता है। प्लस यहाँ पर वीडियो काफ़ी सारे लोगों तक रीच होता है। तो आज का टारगेट है वन के प्लस लाइक का, जैसे मैं आप लोगों को डेली टारगेट देता हूं और डेली ही आप लोग इतना सपोर्ट करते हो कि हमेशा वन के प्लस से लेकर आगे ही लेकर जाते हो मुझे। तो आज भी यहां पर यह टारगेट आपके लिए सेट कर रखा है। साथ ही साथ मैंने जैसा बताया है पहले भी कि ये वीडियो आपके लिए कंप्लीट पैकेज है अगर आप लोग यूपीएससी या फिर स्टेट पीएससी के लिए तैयारी कर रहे हो तो, क्योंकि यहाँ पर आपको आर्टिकल्स का डिस्कशन मिलेगा, साथ ही साथ क्विज प्रैक्टिस मिलेगी, प्लस मेंस का क्वेश्चन भी मिलेगा। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से क्विज देखने को मिलेगा। आप लोग को सेशन बहुत अच्छे से सुनना है।
अच्छे से सुनने के बाद यहाँ पर ये मैं आपसे लास्ट में क्विज डिस्कस करूंगा, इसके सारे आंसर देने हैं। इसका आंसर आपने अच्छे से दे दिया, इसका मतलब आपको सारे आर्टिकल अच्छे से समझ में आए हैं और अच्छे से आपने इस वीडियो को सुना है। साथ ही साथ मेंस के लिए आपके लिए क्वेश्चन तैयार रखा है, इसको भी अटेम्प्ट करना है। इससे आप लोगों के लिए डेली एक मेंस के क्वेश्चन की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी होती रहेगी। ओके, तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर इस वीडियो को लेकर चलने वाले हैं। फॉरएवर यहाँ पर यही इसी प्रकार से फॉर्मेट चलेगा। अब यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना डिस्कशन। आज का सबसे पहला आर्टिकल हेल्थ के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और हमारे सिलेबस के अंदर हेल्थ आता है जीएस पेपर टू के अंदर। आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको कितनी बार बता चुका हूं और इसको आप लोग आराम से अपने नोट्स की फॉर्म में लिख सकते हो। बात की गई है medical termination of pregnancy rules को लेकर। अब देखो क्या हुआ है, हमारे पास एक पहला एक्ट था किस चीज़ को लेकर, जो प्रेगनेंसी है या फिर अबॉर्शन कराना है उसके लिए हमारे पास पहले बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस थे। ठीक है, वो सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस कौन से एक्ट के अंडर में आते थे? वो आते थे मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी एक्ट 1971, इस एक्ट के अंदर में आते थे। नाउ क्या किया गया, अभी हाल ही में रिसेंटली जो हमारी सरकार है उन्होंने नए रूल्स एंड रेगुलेशंस को पास कर दिया है, नोटिफाई कर दिया है। ये जो नए रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो क्या करेंगे, वो पुराने वाले एक्ट के अंदर बदलाव करेंगे। बदलाव करने के बाद हमारे पास नए रूल्स आएंगे और इसी वजह से इसको बोला गया है medical termination of pregnancy amendment act 2021। I hope आपको ये क्लियर हुआ है। और ध्यान रखना ये पुराना वाला बिल है, छोटी छोटी इंफॉर्मेशन ध्यान रखनी है क्योंकि क्विज में आपको ये ज्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। यहाँ पे आप देख पाओगे Indian Express का ये आर्टिकल है, इसी के ऊपर मैं आपको सारे सोर्सेस दिखाता रहूंगा कहां कहां से आर्टिकल्स का डिस्कशन किया गया है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें, देखो इस बिल के अंदर काफी सारी चीजों के बारे में डिस्कशन किया गया है। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, मतलब इस एक्ट के अंदर अगर हम बात करें जो नए रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, इसके अंदर काफी चीजों का डिस्कशन किया गया। इसके अंदर नए रूल्स बताए गए हैं। पहले रूल्स ये, पहले रूल के अंदर ये बताया गया जो जेस्टेशनल पीरियड होता है उसको इंक्रीज कर दिया गया है। मतलब कि पहले क्या होता था, पहले यहाँ पर कोई विमेन प्रेग्नेंट है, ठीक है, और उसको एबॉर्शन करवाना है तो उसको एबॉर्शन करवाने के लिए ट्वेंटी वीक्स मिलते थे, मतलब बीस सप्ताह मिलते थे, ठीक है। अब क्या होगा, अब इस बिल के अंदर ये लिमिट को इंक्रीज कर दिया है। मैं इसको बार बार बिल बोल रहा हूं, इस एक्ट के अंदर क्या किया गया, इस लिमिट को इंक्रीज कर दिया गया है, इसको बीस सप्ताह से चौबीस सप्ताह कर दिया गया है। तो ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। मतलब अब यहां पर कोई विमेन, लेकिन ध्यान से सुनना, कोई भी विमेन, हर कोई विमेन को यहां पर इजाजत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ इन कैटेगरीज वाली वेमेन को ये परमिशन मिलेगी। यहाँ पर इन कैटेगरीज के अंदर जो भी वेमेन आएंगी वो यहाँ पर एबॉर्शन करवा सकती हैं, लेकिन अब उनके पास जो टाइम पीरियड होगा वो 20 से 24 सप्ताह का हो सकता है। इस टाइम पीरियड में वो यहाँ पर एबॉर्शन करवा पाएंगी, वो यहाँ पर इस रूल्स के अंदर नोटिफाई किया गया। अब यहाँ पे डिस्कस करते हैं वो कौन कौन सी वेमेन है, कौन कौन सी कैटेगरीज यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो सात कैटेगरीज हैं। पहली यहाँ पर क्या है, मान लो किसी वेमेन का रेप हुआ है, सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है, उसकी वजह से वुमेन प्रेग्नेंट हुई है, तो वो अपना एबॉर्शन करवा सकती है। प्लस यहाँ पर कोई माइनर हो गया, मतलब 18 साल से कम उम्र की बच्ची हो गई, उसको यहाँ पर एक तरीके से ऐसी झंझटें देखने को मिलती हैं, तो वो यहाँ पर एबॉर्शन करवा सकती है। देन उसके बाद यहाँ पर कोई महिला प्रेग्नेंट है लेकिन उसका मैरिटल स्टेटस चेंज हो जाता है, मान लो कोई यहाँ पर आ, मतलब कि विधवा हो जाती है महिला या फिर महिला का डिवोर्स हो जाता है, तो उसकी वजह से वो महिला क्या कर सकती है, एबॉर्शन करवा सकती है। देन उसके बाद जो वेमेन है उनको कोई फिजिकल डिसेबिलिटीज़ हो जाती हैं तो उसकी वजह से वेमेन यहाँ पर एबॉर्शन करवा सकती है। या फिर कोई वेमेन मेंटली इल हो गई है, दिमाग से यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत देखने को मिली है, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर वेमेन एबॉर्शन करवा सकती है। उसके बाद यहाँ पर कुछ कंडीशन आती है फोर्टल मेलफॉर्मेशन की, मतलब जो बेबी है वो पेट में सही से बना नहीं है, ठीक है, आने वाले जब वो बच्चा पैदा होगा तो वो सही से जी पाएगा नहीं जी पाएगा, ये कोई श्योरिटी नहीं है, या फिर यहाँ पर बच्चे की वजह से माँ को दिक्कत हो सकती है, तो उसकी कंडीशन में भी यहाँ पर क्या हो सकता है, जो वेमेन है वो एबॉर्शन करवा सकती है। देन उसके बाद यहाँ पर कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन है, कोई भी डिजास्टर आया है, तो उस कंडीशन में भी वेमेन ये एबॉर्शन करवा सकती है। तो आपको ध्यान रखना है हर कोई विमेन नहीं करवा सकती है, जो भी इन सात स्पेसिफिक कैटेगरीज के अंदर आएगा वही लोग एबॉर्शन करवा सकते हैं। और वो एबॉर्शन का टाइम पीरियड कितना है, 20 से 24 सप्ताह का ये टाइम पीरियड रखा गया है इस नए रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंदर। जो पहले वाला रूल था उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ 20 सप्ताह का था, अभी यहाँ पर चार सप्ताह को इंक्रीज कर दिया गया है। चार सप्ताह अपने आप में बहुत बड़ा नंबर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ है। अभी मैं आपको कुछ और चीजें बताता हूं, फिर उसके बाद मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा दोनों बिल के अंदर। अभी देखो साथ ही साथ क्या होता है, स्टेट लेवल मेडिकल बोर्ड भी होता है। अब यहाँ पर जो स्टेट लेवल मेडिकल बोर्ड है, मान लो यहाँ पर कोई महिला है, जैसे अभी मैंने नए वाले रूल्स को डिस्कस किया है, इस नए वाले रूल्स के अंदर मान लो कोई महिला है जिसको 24 सप्ताह से भी ज्यादा हो जाता है, तो 24 सप्ताह के बाद भी वो अपनी प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करवा सकती है, अबॉर्ट करवा सकती है। लेकिन होगा क्या, वहां पर स्टेट लेवल मेडिकल बोर्ड की एक परमिशन की जरूरत होगी। स्टेट लेवल मेडिकल बोर्ड को सेटअप किया जाएगा, वो यहां पर इस प्रेगनेंसी को लेकर डिसीजन लेगा। देन उसके बाद यहां पर 24 वीक्स के बाद भी आप कह सकते हो जब भी कोई फोर्टल मैलफॉर्मेशन होगा जिससे मां को दिक्कत हो सकती है या बच्चा ना जीवित रह पाएगा, तो उसमें उस कंडीशन में क्या हो सकता है, वेमेन टर्मिनेट करवा सकती है अपनी प्रेगनेंसी को। ये चीजें यहां पर बताई गई हैं। आई होप आपको क्लियर हो चुका है ये बिल्कुल अच्छे से। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं, ये जो पुराना वाला एमटीपी एक्ट 1971 वाला था और ये नया वाला एमटीपी एक्ट अमेंडमेंट एक्ट 2021 वाला है, दोनों में डिफरेंस क्या है। सबसे पहले आप देख पाओगे कॉन्ट्रासेप्टिव फेलियर्स। मान लो कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव फेलियर्स होता है, आजकल के टाइम पर कॉन्ट्रासेप्टिव यूज हो रहे हैं, कॉन्ट्रासेप्टिव का जो फेलियर है उसकी वजह से मतलब कि मान लो कोई वेमेन प्रेग्नेंट हुई है तो यहाँ पर वो एबॉर्शन करवा सकती है। लेकिन ये किसके ऊपर अप्लाई हुआ करता था, पहले सिर्फ और सिर्फ मैरिड वीमेन के ऊपर अप्लाई हुआ करता था, लेकिन अभी नए वाले रूल्स के अंदर अनमैरिड वीमेन भी है इसके अंदर, मतलब कि कोई भी, हर कोई वीमेन जो है यहाँ पर अब एबॉर्शन करवा सकती है, उनको यहाँ पर कवर किया गया है इसके अंदर। उसके बाद पहले टाइम लिमिट 20 सप्ताह का हुआ करता था, मैंने आपको बताया, अब यहाँ पे टाइम लिमिट 24 सप्ताह का है। 24 सप्ताह के बाद भी यहाँ पर एबॉर्शन हो सकता है, लेकिन उसके लिए स्टेट मेडिकल बोर्ड की इजाजत चाहिए, उनका अप्रूवल चाहिए, प्लस वहां पर साथ ही साथ ये भी पता होना चाहिए जो फीटल है वो एबनॉर्मल है, बच्चा एबनॉर्मल देखने को मिलेगा।
उसके बाद यहाँ पर बोला गया था, देखो जब भी आप एबॉर्शन करवाना जाओगे तो उसमें जो मेडिकल प्रैक्टिशनर है उनकी ज़रूरत होती है। ऑब्वियसली मेडिकल प्रैक्टिशनर की ज़रूरत होगी, उनके ओपिनियन की ज़रूरत होगी कि आपको टर्मिनेट करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए। पहले ही हुआ करता था कि आपको एक प्रैक्टिशनर की ज़रूरत होती थी लगभग 12 सप्ताह तक, फिर उसके बाद आगे टाइम चाहते चलते चलते 20 सप्ताह तक आपको दो प्रैक्टिशनर की ज़रूरत हुआ करती थी। लेकिन अब जो नए रूल्स हैं इसके अंदर यहाँ पर वापस से बोला गया है जो 20 सप्ताह है, 20 सप्ताह तक आपको सिर्फ और सिर्फ एक प्रैक्टिशनर की जरूरत है और 20 से 24 सप्ताह के बीच में आपको दो प्रैक्टिशनर की जरूरत है। इनका आप लोग ओपिनियन ले सकते हो। देन उसके बाद यहाँ पर मेडिकल बोर्ड का अप्रूवल मिलेगा 24 सप्ताह के बाद और उसके बाद भी आप लोग एबॉर्शन करवा सकते हो। अगर यहाँ पर ये रूल्स एंड रेगुलेशंस कोई महिला फॉलो नहीं करती है तो पहले हुआ करता था उसके ऊपर एक हज़ार रुपये का फाइन लगता था, लेकिन अब नए वाले रूल्स के अंदर बोला है फाइन तो लगेगा, साथ ही साथ एक साल की सजा भी हो सकती है। तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा क्या क्या इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड की गई है नए रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंदर। अब बात करते हैं सिग्निफिकेंस की, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो यहाँ पर इसका पहला इंपॉर्टेंस ये देखने को मिलेगा, जो ये नए रूल्स हैं वो कहीं ना कहीं मैटरनल मोर्टेलिटी को रोक सकते हैं, मतलब कि जो माँ की डेथ हो जाती है उस चीज़ को रोका जा सकता है और इसी के साथ जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उसको हम लोग फुलफिल कर सकते हैं। ना क्वेश्चन ये है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या होता है, तो आपको मालूम होगा हमने सत्रह गोल सेट कर रखे हैं, साल दो हज़ार तीस तक हम उसको अचीव करना है और इसमें जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल थ्री वाला है, ठीक है, इसके अंदर आपको इनकी सब कैटेगरीज देखने को मिलेंगी थ्री पॉइंट वन, थ्री पॉइंट टू करके। तो थ्री पॉइंट वन के अंदर यहाँ पर मेंशन्ड है मैटरनल मोर्टेलिटी के बारे में, तो कहीं ना कहीं हम लोग अगर माँ को बचा लेते हैं तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस देखने को मिलेगा और ये रूल्स एंड रेगुलेशंस कहीं ना कहीं इस चीज़ को सक्सेसफुली पॉसिबल बना पाएंगे। और जो ये नए रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं ये कहीं ना कहीं वुमेन को सेफ अबॉर्शन दिलवा पाएंगे और वुमेन को काफ़ी सारी आप कह सकते हो अपनी चॉइसेस मिल रही हैं। लेकिन अभी भी मैं यहाँ पर ये चॉइसेस वर्ड यूज़ नहीं करूंगा, अभी इसके अंदर एक दिक्कत है, दिक्कत सबसे बड़ी दिक्कत है और वो दिक्कत क्या है आगे आप लोगों को इसके बारे में पता चलेगा, क्योंकि इसके बारे में बहुत सारे एडिटोरियल्स ऑलरेडी कवर किए गए हैं। द हिंदू के अंदर मैंने बहुत सारे एडिटोरियल्स कवर किए हैं इस चीज़ के ऊपर, ऑथर ने इस चीज़ को मैंशन किया है। दिक्कत क्या है, सबसे पहला ही पॉइंट है वो इस इशू के बारे में। जो ये नए रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं इसके अंदर ये है इशू ये है कि हर किसी वेमेन को यहां पर यह राइट नहीं दिया गया, मतलब हर कोई वेमेन यहां पर एबॉर्शन नहीं करवा सकती है। ऑब्वियसली यहां पर मान लो कोई वेमेन है, ठीक है, अगर वो एबॉर्शन करवाना चाहती है तो उनको इन सात कैटेगरीज के अंदर आना पड़ेगा जो कि मैंने अभी आपको समझाई थी। अगर वो इन सात कैटेगरीज के अंदर नहीं आती है तो वो एबॉर्शन नहीं करवा पाएगी। तो मतलब कहीं ना कहीं वेमेन को इसके ऊपर अपनी छूट नहीं मिल पा रही है, इनको अपना राइट टू चॉइस नहीं मिल पा रहा है। लोग यहाँ पे जो वेमेन है ये तो उनके ऊपर डिपेंड करना चाहिए था ना, ये क्योंकि वो बच्चा किसको पालना है, बच्चा वेमेन को पालना है, तो वेमेन की चॉइस होनी चाहिए थी, चाहे उसको अबॉर्शन करवाना है चाहे वो नहीं करवाना है। तो इस चीज़ को अभी भी छूट नहीं दी गई है, ये आप लोग देख पाओगे।
ठीक है, तो पहला क्या है, कहीं ना कहीं फंडामेंटल फ्लॉ को करेक्ट करने में यहाँ पर फेल हुआ है, ऐसा देखने को मिला। उसके बाद यहाँ पर दूसरा रिलेटेड इशू क्या देखने को मिलेगा, दूसरा ये देखने को मिलेगा जब भी एबॉर्शन होगा तो एबॉर्शन किसके थ्रू किया जाएगा, डॉक्टर्स के थ्रू ही किया जाएगा। और डॉक्टर्स वो वाले जो कि स्पेशलिस्ट हों किसके अंदर, गायनोकोलॉजी के अंदर और ऑब्स्टेट्रिक्स के अंदर। तो यहां पर आप कह सकते हो जो ये कैटेगरीज के डॉक्टर होते हैं वो आज के टाइम पर उनकी शॉर्टेज ऑलरेडी है, लगभग 75% तक उन डॉक्टर्स का शॉर्टेज है। तो कहीं ना कहीं ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाले टाइम पर क्रिएट हो रही है और आज के टाइम पर भी क्रिएट होती हुई नजर आएगी। दूसरा इशू यह है। तीसरा इशू आप देख पाओगे आज के टाइम पर हमारी सोसाइटी क्या सोचती है, कोई वुमेन प्रेग्नेंट हो गई है तो यहाँ पर ये क्या हो गया, ये कैसे हो गया, ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती है। सोसाइटी आज के टाइम पर आप कह सकते हो सही से वुमेन को जीने नहीं देती है। ठीक है, तो यहाँ पर वुमेन के पास काफ़ी सारी फ्रीडम्स नहीं हो पाती हैं और आप कह सकते हो वुमेन को एक तरीके से जब चलो प्रेग्नेंट हो गई वुमेन तो उसको फिर भी यहाँ पर उसके ऊपर बहुत सारी मल्टीपल बैरियर्स लग जाते हैं, वो यहाँ पर एबॉर्शन नहीं करवा पाती है, उसके यहाँ पर इसका आ, मतलब आप कह सकते हो परमिशन ही नहीं मिल पाती है। तो ये सारे इश्यूज देखने को मिलते हैं। I hope आपको ये क्लियर हो चुके होंगे। आर्टिकल बहुत जबरदस्त था, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। दूसरा आर्टिकल डिस्कस करने से पहले मैं यहीं पर आपके साथ मेंस का क्वेश्चन डिस्कस करना चाहूंगा। क्वेश्चन ये है कि अभी आप लोगों ने इस आर्टिकल को समझ लिया है, आपके लिए यहाँ पर मेंस का क्वेश्चन है, इसको आप लोगों को अटेम्प्ट करना है। क्विज भी मैं अभी आपके साथ डिस्कस करूंगा, क्विज भी आपको अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन यह है कि हाल ही में जो गवर्नमेंट है उसने नोटिफाई करे हैं नए रूल्स को, किसके अंदर, medical termination pregnancy amendment act 2021 के अंदर यहाँ पर नए रूल्स एंड रेगुलेशंस को बताया गया। नाउ क्वेश्चन यह है आप लोगों को एलोबरेट करना है इसके प्रोज एंड कॉन्स क्या है, इसके फायदे और इसके नुकसान आपको क्या देखने को मिलेंगे। तो पहले आपको इंट्रो देना है इसका, फिर इसका डिस्क्रिप्शन, उसकी फिर आगे बॉडी बनाना, पॉइंट वाइज इसका आंसर लिखने की कोशिश करना। ओके, हाँ, तो इसको अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हो आप लोग। और देखता हूँ यहाँ पर किसका आंसर अच्छे से होगा। देखो बहुत सारे लोग हैं, उनको रिव्यू भी करेंगे सब लोग कि किसने कैसा आंसर लिखा है, उसके बेसिस पर अपने पॉइंट ऑफ व्यू लिख सकते हो। ठीक है, हर एक अपना आइडिया शेयर करेगा। देखो सबकी अपनी अपनी थिंकिंग है, हर एक अपना आइडिया शेयर करेगा तो इससे हमारे पास और भी बहुत सारे आइडियाज़ कलेक्ट होंगे। ठीक है, और भी हम लोग को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी क्योंकि हम लोगों की थिंकिंग सबकी अलग अलग डिपेंड करती है। ठीक है, तो इसके बारे में ध्यान रखना, जरूर अटेम्प्ट करना है। सभी लोगों को कोशिश करनी है कि नीचे मैं कमेंट बॉक्स में यहाँ पर इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करूं। ओके, स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो ये अभी हमने डिस्कस कर लिया ये प्रेगनेंसी टर्मिनेशन रूल्स के बारे में। अब बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल हमारा डिफेंस एंड सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट और डिफेंस एंड सिक्योरिटी आता है हमारा जीएस पेपर 3 के अंदर। बात करी गई है एनहांसमेंट ऑफ बीएसएफ को लेकर। जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है उसकी पावर्स को अभी इंक्रीज करने की चर्चा की गई है, उसकी पावर्स को एनहांस करने की चर्चा की गई है। एनहांस मतलब क्या है, उसको बढ़ाया गया है। ठीक है, अब यहां पर किस प्रकार से बढ़ाया गया, प्लस इसको लेकर आज के टाइम पर क्या इश्यूज देखने को मिल रहे हैं। बहुत सारे जो सरकार है, राज्य सरकार वो नाराज है, पंजाब नाराज है, वेस्ट बंगाल नाराज है, वो क्यों नाराज है वो भी आप लोग को जानने को मिलेगा। तो न्यूज में क्यों है, क्योंकि हाल ही में जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उन्होंने इस नोटिफिकेशन को जारी किया है कि जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है इनके पास पहले बहुत सारी पावर्स हुआ करती थी, अभी बहुत सारी पावर्स हैं। जैसे कि कौन सी पावर है, ये लोग किसी को सीज कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, किसी को अरेस्ट कर सकते हैं, तो ये सारी पावर्स हैं इनके पास। पहले जो भी इनको एक बाउंड्री दी जाती थी वो लगभग बहुत कम एरिया हुआ करता था, लेकिन अब क्या किया गया है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को उनकी जो अरेस्टिंग की पावर है, उनकी सीजिंग की पावर है, उनकी सर्चिंग की पावर है, उसके लेकर आप कह सकते हो जो भी एरिया है उसको बढ़ा दिया गया है। पहले ये कम क्षेत्र के अंदर ये सारी पावर्स को अपनी परफॉर्म कर पाते थे, लेकिन अब यहाँ पर इन एरिया को 50 किलोमीटर का दायरे में फैला दिया गया है। वहां जहां जहां पर इंटरनेशनल बॉर्डर है आसाम के साथ, वेस्ट बंगाल के साथ, पंजाब के साथ, यहाँ सभी जगह पर आपको इंटरनेशनल बॉर्डर्स देखने को मिलेंगे। और इन सारे इंटरनेशनल बॉर्डर्स पर कौन सी बॉर्डर हमारी फोर्स तैनात है, वो है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। अब इनकी पावर्स को बढ़ा दिया गया। कैसे बढ़ाया गया है? इनको बड़ा सा एरिया दे दिया गया है। पहले एरिया इनके पास कम था, अब उस एरिया को बढ़ा दिया गया है और वो पचास किलोमीटर कर दिया गया। अभी डिस्कस करेंगे पहले कितना किलोमीटर था, इसको कितना अब क्यों किया गया, सब कुछ आपको जानने को मिलेगा। तो इस ऑर्डर के बारे में समझेंगे। ये जो नोटिफिकेशन है इसने 2014 वाले रूल्स एंड रेगुलेशंस को रिप्लेस किया है। देखो 2014 के अंदर ऑलरेडी बहुत सारी चीजें मेंशन थी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को लेकर। नाउ अब नए रूल्स आ चुके हैं, अब उन सबको नए आ चुके हैं तो पिछले वाले सब कुछ रिप्लेस हो जाएंगे बिल्कुल। अब देखो यहाँ पर क्या है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के पास पावर्स क्या है। यहाँ पर असम, वेस्ट बंगाल और पंजाब के साथ साथ और कौन कौन से एरियाज पर आपको बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स देखने को मिलेगा, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड और मेघालय वाले रीजन के पास भी आप देख पाओगे। साथ ही साथ जो नई यूनियन टेरिटरीज हमारे पास जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाली, वहां पर भी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का मेन काम क्या है, हर चीज जो स्मगलिंग वगैरह है उसको रोकना और बहुत सारे जो इलीगल आइटम्स होते हैं उनको रोकना, ठीक है, और जो भी फॉरनर्स है जो भी यहाँ पर गलत तरीके से एंट्री ले रहा है उसको रोकना, उसको पनिश करना, तो ये सारे काम हमारा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स करता है। ओवरऑल अगर हम देखें तो हमारा जो भी बॉर्डर है, जो हमारी सीमा है, उसको एक तरीके से प्रोटेक्शन देते हैं। आज के टाइम पर जो हम लोग सुरक्षित हैं वो हम लोग बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की वजह से सुरक्षित आपको देखने को मिलेंगे। ओके ना वो बात करते हैं बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। यहाँ पर मान लो इसने किसी व्यक्ति को पकड़ लिया, अब किसी व्यक्ति को पकड़ने के बाद वो वहां पर क्वेश्चनिंग कर सकता है। उसे क्वेश्चनिंग करने के बाद बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को क्या करना पड़ेगा, 24 घंटे के अंदर अंदर उस व्यक्ति को लोकल पुलिस के हाथ में दे देना होगा। बाकी सारे काम जो है लोकल पुलिस करेगी। ये आप लोग को ध्यान देना है। मैंने आपको बताया बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स कहां कहां पर देखने को मिलेगा, पंजाब वाले एरिया में, असम वाले एरिया में, वेस्ट बंगाल वाले एरिया में, क्योंकि बांग्लादेश के साथ यहाँ पर हमारा बॉर्डर है तो यहाँ पर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है। उधर ऊपर इधर पाकिस्तान के साथ हमारा बॉर्डर है तो इधर भी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स आपको देखने को मिल पाएगी। ठीक है, अभी मैं आपको बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के बारे में दो तीन चीजें बता देता हूं, उसके बाद हम लोग इस रूल्स को थोड़ा सा और ज्यादा एलोबरेट करेंगे। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को सबसे पहली बार लाया गया था 1965 में, ध्यान रखना, इंडिया पाकिस्तान की वॉर के बाद यहां पर इस फोर्स को लेकर आया गया। और यहां पर यह सीएपीएफ के अंडर में आती है। आपको मालूम होगा जो सीएपीएफ है, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स, इसके अंदर बहुत सारी फोर्सेस आती हैं, उसमें से one of the best force यहां पर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स भी देखी जाती है। अब ये सेंट्रल आर्म्ड फोर्स के अंदर, सीएपीएफ के अंदर कौन कौन सी फोर्सेज आती हैं, यहां पर आप देख पाओगे Assam Rifles, Indo Tibetan Border Police Force, Central Industrial Security Force, Central Reserve Police Force, National Security Guards या फिर सशस्त्र सीमा बल, ये सारे फोर्सेस सीएपीएफ के अंडर में आते हैं। इसमें आप और एक और ऐड कर सकते हो, वो है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। ओके, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ये सब सीएपीएफ के अंडर में आती हैं।
बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की बात करें तो यहाँ पर लगभग 2.65 लाख फोर्सेस हैं देखने को मिलेंगी, 2.65 लाख पर्सनल देखने को मिलेंगे, जो कि आज के टाइम पर फैलाए गए हैं, डिप्लॉय मतलब स्प्रेड करे गए हैं कौन से वाले एरिया में, पाकिस्तान और बांग्लादेश वाले बॉर्डर्स पर। ठीक है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का मेन काम क्या है, जो हमारे इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं वहां पर पीस एंड सिक्योरिटी को मेंटेन करना, प्लस वहां पर जो एंटी नक्सल ऑपरेशंस वगैरह होते हैं उनको भी टैकल करने का काम बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स करता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स आज के टाइम पर बहुत ज्यादा स्पेशल है। स्पेशल क्यों है? क्योंकि इसके पास एयर विंग है। एक लौती ऐसी फोर्स देखने को मिलेगी जिसके पास अपना खुद का एयर विंग है, अपनी मैरीन विंग है, अपने यहाँ पर खुद जहाज वगैरह आपको देखने को मिलेंगे, अपनी तोपें देखने को मिलेंगी इनकी, अपनी कमांडो यूनिट्स देखने को मिलेंगे। तो बीएसएफ अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट फोर्स देखने को मिलेगा। बीएसएफ की बात करें तो यहां पर बीएसएफ आज के टाइम पर डिफेंड करता है सर क्रीक वाले एरिया को। सर क्रीक वाला एरिया अरेबियन सी में देखने को मिलता है। इंडिया का मैप आप देख पाओगे इधर नीचे की साइड से है ना, इधर अरेबियन सी रहता है और इधर बे ऑफ बंगाल है। तो यहां पर आप कह सकते हो सर क्रीक वाला एरिया कौन सा है, मैं आपको मैप में दिखा देता हूं। ये आप देख पाओगे, ये वाला आप देख पा रहे होंगे मैप, यहाँ पर गुजरात वाला एरिया है। ठीक है, ये गुजरात वाला एरिया, ये इस वाले को देखो छोटे वाले मैप को, गुजरात वाला रीजन है। गुजरात की बिल्कुल टिप पर ऊपर की साइड आप यहाँ पर ये वाला जो एरिया है, यहाँ पर सर क्रीक देखने को मिलेगा। सर क्रीक क्या है, सर क्रीक एग्जैक्टली क्या है, तो 96 किलोमीटर का लंबा सा स्ट्रिप है पानी का। ये वाटर स्ट्रिप आपको जो ये हरी कलर की स्ट्रिप दिख रही है, सॉरी रेड कलर की जो स्ट्रिप दिख रही है, इसको हम लोग सर क्रीक बोलते हैं। ये पाकिस्तान और भारत के गुजरात के बीच में आपको ये सर क्रीक वाला एरिया देखने को मिलेगा। मैंने क्या बताया, 96 किलोमीटर्स का ये लंबा सा पानी का स्ट्रिप है और एक तरीके से डिस्प्यूटेड रीजन है भारत और पाकिस्तान के बीच में। कहां पे पड़ता है, तो रन ऑफ कच्छ वाले रीजन में, यानी कि ये वाला कौन सा एरिया है, ये गुजरात का रन ऑफ कच्छ वाला एरिया है। यहीं पर आपको ये वाला सर ऑफ क्रीक देखने को मिलेगा। तो यहां पर भी आप कह सकते हो इस वाले एरिया को डिफेंड करते है कौन, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स इस एरिया को डिफेंड करता है। इस एरिया के साथ साथ जो सुंदरबंस वाला एरिया है, मैंने आपको बताया ना, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो बांग्लादेश का हमारा इंटरनेशनल बॉर्डर है वहां पर भी तैनात रहती है। तो सुंदरबंस वाला एरिया है, इसको भी डिफेंड करता है हमारा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ये दोनों एरियाज कहां कहां पर हैं, आई होप आपको क्लियर हो चुके होंगे। साथ ही साथ बीएसएफ के पास और क्या क्या पावर्स हैं, जैसे कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना या फिर हमारे कंट्री में जो इलेक्शंस हो रहे हैं उनको शांतिपूर्वक कंडक्ट करवाना, उसकी भी जिम्मेदारी बीएसएफ के पास देखने को मिलती है। साथ ही साथ बहुत सारे नेचुरल कैलेमिटीज, नेचुरल डिजास्टर्स देखने को मिलते हैं, उसमें भी बीएसएफ बहुत सारे लोगों की जान बचाता है और बीएसएफ को हम लोग first line of defence of Indian territories बोलते हैं। इसके बारे में आप लोग को ध्यान रखना है। ओके, आई होप आपको क्लियर हो चुका है। अब देखो यहाँ पर मैंने आपको बीएसएफ के बारे में बताया, प्लस क्या चेंजेस हो रहे हैं ये मैंने बताया। लेकिन दिक्कत है आज के टाइम पर कि बहुत सारे जो स्टेट्स हैं, जैसे पंजाब हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, असम हो गया, ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग बिल्कुल अगेंस्ट में हैं। ये कह रहे हैं कि सरकार ने ये बिल्कुल सही नहीं किया है, सरकार ने बीएसएफ की पावर्स बढ़ाकर बिल्कुल भी सही नहीं किया है। हाँ, एक चीज तो मैं आपको बताना भूल गया, देखो यहाँ पर पावर्स को बढ़ाया गया, मैंने पावर्स को कितनी बढ़ाया गया एग्जैक्टली मेंशन करना भूल गया हूँ, कोई बात नहीं। यहाँ पर फिलहाल ये जो पावर्स हैं, पहले आप कह सकते हो लगभग बहुत कम हुआ करता था, 15 किलोमीटर तक की 15 किलोमीटर तक का जो एरिया है वहां पर बीएसएफ काम कर सकती थी, लेकिन बीएसएफ को 15 किलोमीटर के दायरे से बढ़ाकर इनको 50 किलोमीटर तक का दायरा दे दिया है कि 50 किलोमीटर तक का एरिया, जो कौन सा वाला एरिया, जो कि होगा असम के इंटरनेशनल बॉर्डर पर, वेस्ट बंगाल के इंटरनेशनल बॉर्डर पर, पंजाब के इंटरनेशनल बॉर्डर पर, तो ये जो 50 किलोमीटर वाला दायरा होगा वहां पर बीएसएफ अपने जो भी ड्यूटीज है वो परफॉर्म कर सकती है। ओके, अब देखो इसके अंदर इश्यूज क्या है, इसके अंदर क्यों यहाँ पर ये पंजाब गवर्नमेंट आज के टाइम पर इसके अगेंस्ट में है, क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट का कहना यह है कि देखो यार ये तो हमारा मामला था, ये स्टेट का मामला था, अगर जो भी ये सिक्योरिटी की पावर्स हैं ये सब स्टेट के पास है, इसको यहाँ पर स्टेट को ही करना चाहिए, तो जो भी करना था यहाँ पर सरकार ने मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ने, केंद्र सरकार ने अपनी तरफ से कर दिया, ये बिल्कुल सही नहीं है। तो यहाँ पर पंजाब गवर्नमेंट इसी चक्कर में इसके अगेंस्ट में आई है और इसी वजह से यहाँ पर पंजाब गवर्नमेंट ने बोला है ये कहीं ना कहीं हमारे फेडरलिज्म स्ट्रक्चर का ये कमजोरी देखने को मिलेगी, मतलब कि कहीं ना कहीं जो हमारा फेडरलिज्म स्ट्रक्चर है, मतलब संघवाद का ढांचा जहां पर राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों मिलकर काम करती हैं, ये बिल्कुल भी सही नहीं हुआ है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। फेडरलिज्म सिस्टम हमारा कहीं ना कहीं अफेक्ट हुआ है इससे। होता क्या है, जब आप लोग यहाँ पर आप इसको टॉपिक को रिलेट कर सकते हो public order versus security of state, मतलब कि सेंट्रल वर्सेस स्टेट से आप इसको यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हो। देखो पब्लिक ऑर्डर क्या है, यहाँ पर मान लो जो पब्लिक है, जो आम नागरिक है, उनकी शांति के लिए, उनकी सिक्योरिटी के लिए, उनकी सेफ्टी के लिए जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो राज्य सरकार के पास भी है, स्टेट गवर्नमेंट के पास भी है। वो कहाँ पर है, एंट्री वन स्टेट लिस्ट के अंदर। आपको मालूम होगा हमारे पास स्टेट लिस्ट है, यूनियन लिस्ट है और एक कंकरेंट लिस्ट है। तो जो स्टेट लिस्ट है उसके अंदर बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, वहां पर स्टेट जो राज्य सरकार है वो रूल्स एंड रेगुलेशंस बना सकती है। यूनियन लिस्ट के अंदर जो भी सब्जेक्ट है वहां पर जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो केंद्र सरकार बना सकती है। और जो एक, एक तरीके से कंकरेंट लिस्ट है वहां पर जो भी सब्जेक्ट्स हैं उनके ऊपर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलकर रूल्स एंड रेगुलेशंस बना सकती हैं, आपको मालूम होगा। लेकिन हुआ क्या है, जो एंट्री वन है स्टेट लिस्ट की, वहां पर लिखा है कि पब्लिक की पीस एंड सिक्योरिटी के लिए स्टेट गवर्नमेंट भी रूल्स एंड रेगुलेशंस को बना सकती है, स्टेट गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो यहां पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है स्टेट गवर्नमेंट के पास, तो राज्य सरकार ये काम कर सकती थी, राज्य सरकार यहां पर इनकी पावर्स को इंक्रीज कर सकती थी, लेकिन क्या किया यहां पर केंद्र सरकार ने काम करके दिखा दिया है, इसकी वजह से पंजाब सरकार नाराज में है। ओके, क्लियर हो गया। नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें तो चर्चा ये भी करी गई है, देखो राज्य सरकार के पास पावर्स हैं तो फिर यूनियन के पास भी पावर है, यूनियन के पास पावर है, अगेन यूनियन लिस्ट के अंदर एंट्री वन के अंदर पावर है। और यहां पर मान लो कोई पब्लिक डिसऑर्डर हो रहा है, एक सीरियस पब्लिक डिसऑर्डर हुआ है, हमारे देश की सिक्योरिटी को काफी हद तक खतरा है, तो वहां पर हमारी केंद्र सरकार भी लॉज बना सकती है। तो ये आप कह सकते हो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये सारी चीजें मेंशनड है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो इशू क्या है, आई होप आप इसको समझ गए होंगे, ये पूरा आर्टिकल आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आर्टिकल पर बढ़ेंगे। अगला आर्टिकल जीएस पेपर टू हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बात करी गई है एंडोसल्फान के बारे में। अब ये एंडोसल्फान क्यों चर्चा में है, यहाँ पे आप देख पाओगे ये द हिंदू का आर्टिकल है। हाल ही में बहुत सारे प्रोटेस्टर्स हैं पेरिया प्लांटेशन कॉर्पोरेशन गोडाउन के, कहां पर केरला के अंदर इन्होंने मांग करी है कि एंडोसल्फान को वापस से रिटर्न किया जाए। एंडोसल्फान एक बहुत बड़ा खतरा आपको देखने को मिलेगा और साल 2011 में इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट ने बैन कर दिया था एंडोसल्फान को पूरे भारत के अंदर। क्यों? क्योंकि एंडोसल्फान हमारे एनवायरनमेंट के लिए काफी बड़ा खतरा है। क्यों? ध्यान से सुनना, सुप्रीम कोर्ट ने क्यों बैन किया था एंडोसल्फान को? क्योंकि एंडोसल्फान हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत बड़ा खतरा देखने को मिलेगा।
इसके बारे में आप लोगों को बता देता हूं, अप्रैल 29 2011 की बात है। एंडोसल्फान को क्या बोला गया, यहाँ पे बोला गया ये एक बैंड सब्सटेंस है, इसको आप लोग अपने एग्रीकल्चर के अंदर इस्तेमाल नहीं करोगे। देखो होता क्या है ना, जो भी हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर होता है, मतलब कि जो भी हमारा कृषि वाला एरिया है, वहां पर हम लोग जो भी प्रोडक्शन कर रहे हैं, फसलें उगा रहे हैं, उसके अंदर इस एंडोसल्फान का इस्तेमाल किया जाता है, कीटाणुओं को मारने का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये एंडोसल्फान अपने आप में खतरनाक देखने को मिलेगा। अगर आप एंडोसल्फान का इस्तेमाल करते हो तो इससे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। वो प्रॉब्लम्स क्या क्या होती हैं आगे मैं आपको बताऊंगा। तो एंडोसल्फान एग्जैक्टली क्या है, तो वाइडली बैंड पेस्टिसाइड है। पेस्टिसाइड मतलब कीटाणुओं को मारने वाला ये पेस्टिसाइड देखने को मिलेगा, जिसका इस्तेमाल हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में होता है। लेकिन दूसरी तरफ आप देख पाओगे पेस्टिसाइड होने के बावजूद भी इसको बैन कर रखा है, अलग अलग तरीके से बैन किया था, इंडिया ने भी बैन कर रखा है, इनफैक्ट आप देख पाओगे दुनिया भर में इसको बैन किया गया है। अब आता है तारीख मई तेरह 2011 की। तो 2011 में सुप्रीम कोर्ट भी यहाँ पर इसके ऊपर बैन लगा देता है कि आप लोग जो एंडोसल्फान है ना ही उसको स्टोर करके रखोगे ना ही उसको बेचोगे। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट भी इसके ऊपर बैन लगा देता है। क्वेश्चन ये है कि सर इसकी दिक-, इससे दिक्कतें क्या हैं, इसके हजार्डस इफेक्ट क्या है। तो हजार्डस इफेक्ट में आते हैं तो इसके इफेक्ट ही इफेक्ट हैं। सबसे पहली बात लेट सेक्सुअल मैच्योरिटी है। अगर आप लोग यहाँ पर ऐसी फसलें जो कि एंडोसल्फान से उगाई गई हैं वो कंज्यूम करते हो तो इससे सेक्सुअल मैच्योरिटी बहुत देरी से निकल कर आएगी, मतलब आपका जो रिप्रोडक्टिव डेवलपमेंट होता है वो बहुत धीरे धीरे होगा। रिप्रोडक्टिव डेवलपमेंट नहीं होगा तो मतलब ओवरऑल बॉडी की ग्रोथ देखने को मिलेगी नहीं, आपकी सेंसरी लॉस होने लगेगी, ब्रेन बहुत कमजोर होगा, आपके न्यूरॉन्स जो है एक तरीके से काफ़ी तक डैमेज देखने को मिलेंगे, तो ऐसी प्रॉब्लम्स देखने को मिलेगी। ह्यूमंस के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। ओके, न्यूरोटॉक्सिक मैंने आपको बताया, जो आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है वो पूरा का पूरा ब्लॉक हो जाएगा डेफिनेटली। जब आपकी नर्व सेल्स काम नहीं करेंगे दिमाग की ही, तो पूरा बॉडी यहाँ पर बेकार है। उसके बाद इसका यूज़ बहुत ज़्यादा पर होता है, जैसे कि कौन कौन सी फसलों में होता है, कॉटन में होता है, काजू की फसलों में होता है, कैश्यूज़ में, फ्रूट्स में, टी, पैडी, टोबैको, इन सारी फसलों के अंदर ये एंडोसल्फान का स्प्रेइंग करी जाती है ताकि वहाँ पर कीटाणुओं को मारा जा सके। और कीटाणु जैसे कि व्हाइट फ्लाइज, बीटल्स हो गए, इनको मारने के लिए यहाँ पर यह एंडोसल्फान का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन एंडोसल्फान अपने आप में एक खतरनाक सब्सटेंस देखने को मिलेगा, एक बैंड सब्सटेंस है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं। ये मैं आपको बता ही चुका हूँ एंडोसल्फान क्या है, इसके इफेक्ट क्या है, इसको बैन कब किया गया, ये सब चीज़ें हम लोग क्लियर कर चुके हैं। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के रिगार्डिंग है और यहाँ पर आप देख पाओगे ये आर्टिकल हमारा जीएस पेपर वन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जीएस पेपर वन के अंदर हमारा ये सिलेबस देखने को मिलेगा। अभी हम लोग बात करेंगे एपीजे अब्दुल कलाम जी के बारे में। इनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पर आप कह सकते हो मिसाइल के अंदर इनका बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है। तो यहाँ पर क्यों है चर्चा में, तो ये पीआईबी का आर्टिकल है। PIB one of the most important source है, गवर्नमेंट डायरेक्टली यहाँ पर डेटा को पब्लिश करता है। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अभी श्रद्धांजलि दी है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी को, क्योंकि अभी इनकी जयंती को सेलिब्रेट किया गया। तो हाल ही में यहाँ पर इनकी नब्बेवीं बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया है, इसी वजह से चर्चा में है और इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी अपने आप में ही बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। साथ ही साथ यहाँ पर आप कह सकते हो पिछले साल हमने एक खास चीज करी थी इनके बर्थ एनिवर्सरी पर, वो काम ये था, Kalam programme for intellectual property literacy and awareness campaign को लॉन्च किया था साल 2020 में और इनकी बर्थ एनिवर्सरी पर ही लॉन्च किया गया था। अब की बार ये भी यहाँ पर इनकी बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया गया है। अगर इनके बारे में हम बात करें तो 15 अक्टूबर 1931 में इनका जन्म हुआ था। ध्यान से सुनना कब जन्म हुआ था, ध्यान रखना डेट कहाँ पे हुआ था, तमिलनाडु के रामेश्वरम वाले रीजन में इनका जन्म हुआ था। इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी है वो सेलिब्रेट की जाती है as a national innovation day के तौर पर। इन्होंने अपना ग्रेजुएशन किया था साइंस में, कहाँ से, सेंट जोसेफ कॉलेज से, ट्रिची से यहाँ पर इन्होंने अपना ग्रेजुएशन किया 1954 में। फिर उसके बाद यहाँ पर स्पेशलाइज्ड हुए एरोनॉटिक इंजीनियरिंग के अंदर, और कहाँ से किया ये इन्होंने, वो मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से किया, एम आई टी 1957 से किया। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो एक one of the most distinguished scientist निकल कर आए, एक अलग से अनोखे साइंटिस्ट निकल कर आए भारत के अंदर, और काफ़ी हद तक यहाँ पर इनकी रिस्पेक्ट की गई। आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट की जाती है, बहुत सारे इनके पास डॉक्टरेट्स देखने को मिले, बहुत सारी डिग्रीज देखने को मिली। 48 यूनिवर्सिटी से यहाँ पर काफ़ी कुछ इन्होंने हासिल किया, भारत की यूनिवर्सिटी से यहाँ पर काफ़ी कुछ हासिल किया, भारत के साथ साथ दुनिया भर की यूनिवर्सिटी से यहाँ पर इन्होंने पढ़ाई करी। साथ ही साथ ये इंडिया के प्रेसिडेंट बने, भारत के प्रेसिडेंट बने ये, और ध्यान से सुनना, भारत के ग्यारहवें प्रेसिडेंट थे। साल 2002 में भारत के प्रेसिडेंट बने और इन्होंने साल 2007 तक अपना पूरा का पूरा टर्म कंप्लीट किया। साथ ही साथ यहाँ पर इन्होंने प्लान किया प्रोग्राम्स को कि हम लोग नंबर ऑफ सक्सेसफुल मिसाइल्स को बनाएंगे, और नंबर ऑफ सक्सेसफुल मिसाइल्स को इन्होंने बनाया, मिसाइल्स को प्रोड्यूस किया। इसी वजह से इनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया बोला जाता है, जैसे मैंने अभी आप लोग को यहाँ पर समझाया। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें मिसाइल्स की बात हुई है तो इन्होंने बहुत सारा कंट्रीब्यूशन किया। भारत के इसरो को यहाँ पर इन्होंने सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल दिया और इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल को, जिसको आप लोग एसएलवी के नाम से जानते हो, पीएसएलवी के नाम से जानते हो, ठीक है। तो ये सारे जो व्हीकल्स हैं जिसके माध्यम से आज के टाइम पर हम लोग सैटेलाइट्स को बहुत आसानी से लॉन्च कर पाते हैं, तो इन व्हीकल के अंदर ही हमारे एपीजे अब्दुल कलाम जी का बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है। साथ ही साथ इन्होंने स्टार्ट किया था इंडिजीनियस गाइडेड मिसाइल को, इनका एक प्रोग्राम था integrated guided missile development programme. इसके अंदर उन्होंने पांच मिसाइल्स को डेवलप करने की बात की गई थी। पांच मिसाइल्स कौन कौन सी हैं, पटना इसका एक तरीके से एक्रोनिम है, वो मिसाइल्स कौन कौन सी हैं नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग यहाँ पर नाम बता सकते हो। साथ ही साथ इन्होंने यहाँ पर काफी कंट्रीब्यूट किया न्यूक्लियर टेस्ट के अंदर, जो पोखरान टू वाला न्यूक्लियर टेस्ट था उसके अंदर इन्होंने कंट्रीब्यूट किया और न्यूक्लियर टेस्ट किया गया था कोलेब्रेशन करके। कोलेब्रेशन किसके साथ किया गया, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के साथ किया गया, और उसके बाद यहाँ पर पोखरान टू का भी न्यूक्लियर टेस्ट किया गया। उसके बाद इनका एक विजन था टेक्नोलॉजी विजन 2020। 1998 में यहाँ पर इन्होंने अपना एक विजन रखा था कि दुनिया में, सॉरी हम अपने देश में ये टेक्नोलॉजी विजन 2020 चलाएंगे, डेवलप करेंगे, आने वाले 20 सालों के अंदर काफ़ी कुछ डेवलपमेंट करेंगे, चाहे वो एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम लोग ग्रो करें, चाहे वो व्हीकल के तौर पर इकोनॉमिक ग्रोथ हो, हर चीज़ के अंदर ग्रो करने की बात की गई थी इनके द्वारा। अब बात करते हैं अवार्ड्स के बारे में, तो इनको बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं, जैसे कि इनको अवार्ड से जो पद्म भूषण अवार्ड है 1981 में इनको इस अवार्ड से नवाजा गया था। उसके बाद पद्म विभूषण अवार्ड से भी नवाजा गया, highest civilian award Bharat Ratna से भी इनको नवाजा गया। इनका बहुत सारे अच्छे अच्छे काम देखने को मिलेंगे, बहुत सारे लिटरेरी वर्क्स हैं जैसे उन्होंने लिखा है wings of fire, a vision of the new millennium, ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। फाइनली इनकी मतलब आप, आप देख पाओगे बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन के बाद यहाँ पर इनकी एट द लास्ट डेथ हो जाती है। और डेथ कब होती है? ट्वेंटी सेवेंथ जुलाई 2015 में यहाँ पर डेथ होती है। कहाँ पर? शिलोंग मेघालय के अंदर। इसके बारे में आप लोग ध्यान रख सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे, ये आर्टिकल भी अगेन हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे चर्चा की गई है adolescent and sexual reproductive health के बारे में। तो राजस्थान ने यहाँ पर इस चीज़ को लेकर एक रिपोर्ट पब्लिश करी है। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि द हिंदू का आर्टिकल आप लोग को दिख रहा होगा। तो हाल ही में कुछ स्टडीज़ यहाँ पे फाइंड करी है और स्टडी का टाइटल है return on investment in adolescent sexual and reproductive health. मतलब राजस्थान सरकार अगर यहाँ पर जो ये एडोलेसेंट वाले लोग हैं, एडोलेसेंट कौन से बच्चे होते हैं? 10 साल से 19 साल के बीच में जो लोग होंगे वो एडोलेसेंट की कैटेगरी में आएंगे। अगर इनके रिप्रोडक्टिव हेल्थ के ऊपर हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, इनके हेल्थ, एक अच्छी हेल्थ के ऊपर खर्चते हैं पैसा, तो इससे हम लोग को वापस से रिटर्न मिलेगा। वो रिटर्न किस प्रकार से मिलेगा वो आप लोग को यहाँ पर समझ में आने वाला है। तो इस स्टडी में क्या क्या बताया गया? इस स्टडी में एग्जामिन किया गया इकोनॉमिक और हेल्थ बेनिफिट्स को। यहाँ पर बोला गया जो एडोलेसेंट व्यक्ति हैं, ठीक है, इन लोगों की सेक्सुअल और रिप्रोडक्टिव हेल्थ के ऊपर हम लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, पैसा खर्च सकते हैं। अगर हम लोग एक व्यक्ति के ऊपर सौ रुपये खर्चेंगे तो आने वाले टाइम पर यह हम लोग को तीन सौ रुपये लौटा के देगा, ऐसा यहाँ पर बताती है यह रिपोर्ट। अब यहाँ पर उन्होंने बोला कि देखो किस प्रकार से देगा। तो सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पर मान लो आज के टाइम पर आप लोग पैसा खर्चते हो कॉन्ट्रासेप्टिव्स पर, प्रोटेक्शन पर पैसा खर्चते हो, ठीक है, आप लोग यहाँ पर आ, मतलब मान लो सरकार यहाँ पे पैसा खर्च रही है फोर वन टू मिलियन पैसा खर्च रही है कॉन्ट्रासेप्टिव्स के ऊपर, ये कॉन्ट्रासेप्टिव्स यहाँ पर प्रोवाइड करवा रही है लोगों को, प्लस लोगों के एबॉर्शन के ऊपर केयर कर रही है अच्छे से, तो इससे आने वाले टाइम पर रिटर्न मिलेगा। क्यों? क्योंकि लोगों की डेथ कम होगी। जब आप लोग यहाँ पर इन चीज़ों का ध्यान रखोगे, कॉन्ट्रासेप्टिव्स के ऊपर ध्यान रखोगे, प्रॉपरली एबॉर्शन हो पा रहा है नहीं हो पा रहा है, तो इससे क्या होगा, जो बीमार कम पड़ेंगे लोग, प्लस वुमेन की डेथ कम होगी, बच्चों की डेथ कम होगी, तो इससे हम लोग को आने वाले टाइम पर रिटर्न अच्छा मिल सकता है। वो लोग बड़े होकर कॉन्ट्रीब्यूट करेंगे एरिया के अंदर, तो रिटर्न हम लोग को ये चार सौ बारह मिलियन का रिटर्न हम लोग को बारह सौ बीस मिलियन तक का रिटर्न मिल सकता है। उसी प्रकार से यहाँ पे बोला गया कि अगर आप लोग यहाँ पर किसी को सप्लीमेंट्स प्रोवाइड करवाते हो, अच्छा खाना देते हो, फॉलिक एसिड वाले सप्लीमेंट्स अगर आप हर साल प्रोवाइड करवाते हो लोगों को, वीकली प्रोवाइड करवाते हो, आपका इसमें खर्चा आएगा 66 से लेकर 80 मिलियन तक। लेकिन इससे क्या होगा, लोगों की जो प्रोडक्टिविटी लॉस है वो खत्म हो जाएगी, लोग काफ़ी अच्छा वर्क करेंगे, एक अच्छा कंट्रीब्यूशन कर पाएंगे। तो यहाँ पर इससे आने वाले टाइम पर रिटर्न हम लोग को 132 मिलियन का मिल सकता है। उसी प्रकार से यहाँ पर मेंस्ट्रुअल हाइजीन को लेकर चर्चा की गई है। आप लोग सैनिटरी नैपकिन्स प्रोवाइड करवा सकते हो एडोलेसेंट गर्ल्स को, इसमें आप लोगों का एक रुपये का खर्चा आएगा और इससे आने वाले टाइम पर आप लोग को चार रुपये तक रिटर्न मिल सकता है, क्योंकि जो ये एक तरीके से गर्ल्स देखने को मिलेंगी, इनकी प्रोडक्टिविटी लेवल काफ़ी हद तक इंक्रीज होगी। ये आप लोग देख पाओगे। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। अब यहाँ पर बात करी गई भारत के अंदर एडोलेसेंट वाले कैटेगरी की। देखो आज के टाइम पर जो एडोलेसेंट पॉपुलेशन है, मतलब कि 10 से लेकर 19 साल तक के बच्चे हैं, ये बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। लगभग 253 मिलियन की जो पॉपुलेशन है वो एडोलेसेंट देखने को मिलेगी। इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है कि हम लोग आने वाले टाइम पर अपने इकोनॉमिक डेवलपमेंट में काफ़ी अच्छा काम कर सकें, हम अपने कंट्री के अंदर से गरीबी मिटा सकें। ये लोग बहुत बेहतरीन काम कर सकते हैं। ज़रूरत क्या है, इनके ऊपर इन्वेस्टमेंट करो और ये लोग आपको खुद रिटर्न देने वाले हैं आने वाले टाइम पर, ये बताया गया है। हालांकि बहुत सारे चैलेंजेस भी हैं, बहुत सारी दिक्कतें हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हम लोग पॉवर्टी काफ़ी हद तक देखने को मिल रही है, प्लस एजुकेशन प्रोवाइड नहीं हो रही है अच्छे से, अर्ली मैरिज देखने को मिल जाती है, जल्दी मैरिज कर देते हैं आप, जल्दी शादी हो जाती है बच्चों की तो उनको बहुत सफ़र करना पड़ता है, जल्दी मैरिज हो जाती है तो जल्दी प्रेगनेंसी देखने को मिलती है और जल्दी प्रेगनेंसी की वजह से उनकी जो बच्चियों की हेल्थ है वो तो डैमेज होती है, साथ ही साथ जो बर्थ बच्चा ले रहा है उसकी हेल्थ भी डैमेज होती है। ऐसी चीज़ें हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर राजस्थान का केस देखें तो राजस्थान के अंदर भी जो एडोलेसेंट पॉपुलेशन है वो बहुत देखने को मिलेगी। टोटल एडोलेसेंट पॉपुलेशन राजस्थान के अंदर 15 मिलियन के आसपास है। अगर हम अपने पूरे स्टेट की पॉपुलेशन की बात करें तो 23% उनकी पॉपुलेशन एडोलेसेंट की कैटेगरी के अंदर आती है, जिसमें से 53% मेल्स हैं और 47% फीमेल्स हैं। और होता क्या है यहाँ पर दिक्कत यह है, चाइल्ड मैरिज बहुत देखने को मिलती है राजस्थान के अंदर। चाइल्ड मैरिज बहुत ज़्यादा, मतलब 35.4% तो बच्चियां ऐसी हैं वहां पर जिनकी 18 साल से कम उम्र में शादी कर दी गई है, उनकी शादी हो चुकी है और उससे बहुत सारी दिक्कतें वो झेल रही हैं। ठीक है, तो इससे इंपैक्ट पड़ता है, डेफिनेटली बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है और हमारी इकोनॉमी के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ेगा। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रख सकते हो। बर्थ रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलते हैं, जैसे मैंने आपको बताया जल्दी शादी हो जाएगी तो उससे बर्थ रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, चाहे वो बच्ची हो, उसकी बच्ची की हेल्थ के ऊपर भी, जो नया बच्चा पैदा हो रहा है उसकी हेल्थ के ऊपर भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलते हैं। आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा। अब यहाँ पर सजेशन क्या है, तो सजेशन यह है कि आप लोग नए नए डेवलपमेंट्स कर सकते हो, आप नई गाइडलाइंस लेकर आओ ताकि लोगों की जो रिप्रोडक्टिव हेल्थ है उसको आप इंप्रूव कर सको। साथ ही साथ यहाँ पर राज्य सरकार को बोला गया है कि उनको इन्वेस्ट करना चाहिए अच्छे से, इंश्योर करना चाहिए जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है उनकी वो एक हेल्दी लाइफ व्यतीत कर सकें। प्लस यहाँ पर लोगों को न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट देना चाहिए, लोगों को अच्छे से मल्टीविटामिन्स, फोलिक एसिड्स वगैरह प्रोवाइड करवाने चाहिए, जो कि लोगों की लाइफ में काफ़ी हद तक कमियाँ एक तरीके से देखने को मिलती है, लोगों की लाइफ में उन उन चीज़ों की कमी है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर बोला गया आप और भी नए नए अप्रोच रख सकते हो ताकि आप क्या कर सको, इन सारे एडोलेसेंट पीपल को आगे ग्रो कर सको। प्लस यहाँ पे बोला गया देखो बहुत सारे इनिशिएटिव्स आज के टाइम पर राजस्थान सरकार उठा रही है। इनिशिएटिव्स क्या क्या है, जीरो टीनेज प्रेगनेंसी कैंपेन। यहाँ पर इनका मेन मकसद यह है कि देखो हम लोग अवेयरनेस प्रोवाइड करवा सकें, लोगों के अंदर जागरूकता फैला सकें, जो टीनेज वाली प्रेगनेंसी है राजस्थान के अंदर, लोगों के अंदर जागरूकता फैला सकें कि उस चीज़ को खत्म किया जाए क्योंकि वो बहुत खतरनाक है, अर्ली प्रेगनेंसी बहुत खतरनाक है। उसके बाद इन्होंने यहाँ पर राजस्थान ने बहुत सारे नेशनल इनिशिएटिव्स चला रखे हैं, सॉरी नेशनल इनिशिएटिव्स चला रखे हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि अलग अलग इनिशिएटिव भारत के अंदर, ठीक है, जो भी इन चीज़ को टैकल करते हैं, जैसे कि adolescent friendly health service programme है, जहाँ पर एडोलेसेंट व्यक्तियों को, एडोलेसेंट पीपल्स को यहाँ पर हेल्थी सर्विस प्रोवाइड करवानी जाती है। हेल्थ के लिए यहाँ पर काफ़ी सारी सर्विस प्रोवाइड की जाती है ताकि इनकी हेल्थ अच्छी हो जाए। उसके बाद स्कीम फॉर एडोलेसेंट गर्ल्स यहाँ पर चलाई जाती हैं। उसके बाद पोषण अभियान, पीएम पोषण स्कीम, ये सारी चीज़ें आपको हमारे कंट्री के अंदर चलती हुई नजर आएंगी।
आगे बढ़ते हैं आखिरी आर्टिकल की तरफ। Next article polity and governance के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और पॉलिटी एंड गवर्नेंस आता है जीएस पेपर टू के अंदर। पॉलिटी एंड गवर्नेंस के साथ साथ सोशल इश्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, वो भी आता है जीएस पेपर वन के अंदर। यहाँ पे बात की गई है CRISP M tool for MG NREGA scheme के बारे में। तो ये क्या है, न्यूज में क्यों है, पीआईबी का आर्टिकल आप देख पाओगे, पीआईबी का कितना इंपॉर्टेंट रोल है मैंने आपको बता दिया है। तो हाल ही में जो क्लाइमेट रेजिलियंस इंफॉर्मेशन सिस्टम है, ध्यान से सुनना, क्रिस्प क्यों बोला गया है, <coughs> एक second sorry guys, climate resilience information system, ठीक है, क्रिस्प, ये टूल का इस्तेमाल करेंगे हम लोग कौन सी स्कीम के लिए, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme के लिए इस्तेमाल करेंगे। अब ये क्या फायदा होगा, कैसे काम किया जाएगा, इसको हम लोग समझेंगे। पहले आपको समझना होगा एमजी नरेगा स्कीम के बारे में। देखो एमजी नरेगा स्कीम दुनिया की सबसे बड़ी गारंटी प्रोग्राम है, मतलब one of the largest guarantee programme दुनिया का। मतलब क्या होता है यहाँ पर जो एक तरीके से अनस्किल्ड वर्कर्स हैं, ठीक है, यहाँ पर जिनको कुछ भी नहीं आता है उनको यहाँ पर हम लोग साल में मिनिमम सौ दिन का वेज प्रोवाइड करवाने की बात करते हैं इस एमजी नरेगा स्कीम के अंदर, ठीक है। इसको स्कीम को लॉन्च किया गया था दो फरवरी 2006 में, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act के तौर पर इसको लॉन्च किया गया। इसका मेन ऑब्जेक्टिव यह है कि मिनिमम 100 दिन का तो वेज, 100 दिन की तो गारंटी हम लोग प्रोवाइड करवा सकें, जो भी वर्कर्स हैं, जो भी अनस्किल्ड काम कर सकते हैं, उनको हम लोग 100 दिन का काम दे सकें साल के अंदर मिनिमम। मैक्सिमम इसको बढ़ा भी सकते हैं लेकिन मिनिमम 100 दिन का काम दे सकें। देखो अगर यहाँ पर काम नहीं दे पाते हैं तो उसके बदले में यहाँ पर अलाउंस, भत्ता वगैरह दिया जाता है सरकार के द्वारा, ये भी यहाँ पर बोला गया है। साथ ही साथ बोला गया कि देखो गरीबी आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा है, गरीबी को टैकल करने के लिए यहाँ पर ये काफ़ी अच्छा स्टेप आपको देखने को मिलेगा। प्लस इसके अंदर वुमेन्स का भी एक तरीके से पोर्शन कवर किया गया है, वन थर्ड जो बेनिफिशरीज होंगी इसके अंदर वुमेन होंगी, ऐसा बताया गया। प्लस उसके बाद जो एमजी नरेगा स्कीम है, आज के टाइम पर इसको लीगली बैक्ड गारंटी स्कीम बोला जाता है। मतलब कि मान लो किसी वर्कर ने अप्लाई करा है इसके अंदर, तो वो एक तरीके से अनस्किल्ड वर्कर होगा और उसके बाद अप्लाई करने के बाद पंद्रह दिन के अंदर अंदर उसको ये इसका रिस्पॉन्स मिलना चाहिए। अगर इसका रिस्पॉन्स नहीं मिलता है तो उसके बदले में उसको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिल जाएगा, भत्ता मिल जाएगा, जैसा मैंने आप लोगों को बताया था। अब इस पूरे के पूरे स्कीम को इंप्लीमेंट कौन करता है, तो इसको और ज़्यादा मजबूत करने का काम करता है जो ग्राम सभा है, वो रिकमेंड करती है वर्क्स को, तो इसके थ्रू ये काम किया जाता है। मतलब छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है, ये इंपॉर्टेंट हो सकती है। एट द लास्ट हम बात करते हैं ये जो टूल है ये कैसा काम करेगा इस स्कीम के अंडर। तो यहाँ पर ये जो टूल है बेसिकली ये हेल्प करेगा, मदद करेगा क्लाइमेट इन्फॉर्मेशन को देने की, क्लाइमेट इन्फॉर्मेशन को फोरकास्ट करने की, क्लाइमेट इन्फॉर्मेशन को एनालिसिस करेगा। देखो क्या होगा, हम लोग क्लाइमेट चेंज को अच्छे से कवर करेंगे, क्लाइमेट चेंज को पढ़ेंगे और उसको पढ़ने के बाद हम लोग पिछले दस बीस साल का क्लाइमेट चेंज एनालिसिस करेंगे, उसके बाद आने वाले टाइम की प्रेडिक्शन करेंगे, भविष्यवाणी करेंगे कि कैसा क्लाइमेट चेंज आने वाले टाइम पर हो सकता है। तो जो क्रिस्प एम टेक्नोलॉजी है, जो टूल है बेसिकली, ये क्या करेगा, नई नई पॉसिबिलिटीज़ निकाल के आएगा रूरल कम्युनिटीज़ के लिए। मतलब जो गांव में रहने वाले लोग हैं उनके लिए नई नई पॉसिबिलिटीज़ आएंगी, वो लोग कहीं ना कहीं क्लाइमेट चेंज से टैकल कर सकते हैं। मान लो इस वाले एरिया के अंदर, इस वाले एरिया में, मान लो इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर आने वाले टाइम पर सूखा पड़ने वाला है, तो उस सूखे से कैसे बचा बचाया जा सके, उस उस सूखे से कैसे बचा जा सकता है उसके ऊपर यहाँ पर ये लोग काम करेंगे। तो यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो स्कीम है कहीं ना कहीं फ़ायदा देगी बहुत सारी रूरल कम्युनिटीज़ को। ये जो टूल है बेसिकली ये टूल कहीं ना कहीं सात राज्यों के अंदर काफ़ी अच्छे तरीके से काम करेगा। वो सात राज्य कौन कौन से हैं? वो है बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा और राजस्थान। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। क्लाइमेट चेंज को बेसिकली एनालिसिस किया जाएगा और उसके बेसिस पर यहाँ पर जो रूरल कम्युनिटीज़ होगी उनके लिए नई नई पॉसिबिलिटीज़ ओपन होंगी, इन वर्कर्स को भेजा जाएगा और वहाँ पर ये वर्कर्स मिलकर काम करेंगे क्लाइमेट के बेसिस पर। इससे हमारे क्लाइमेट चेंज की दिक्कत भी सॉल्व होगी, प्लस और भी नई नई पॉसिबिलिटीज़ रूरल कम्युनिटीज़ के लिए निकल कर आएगी। आई होप आपको क्लियर हो चुका है। नाउ अब आपके लिए एक क्विज है, इस क्विज को फटाफट अटेम्प्ट करना। अगर आपने वीडियो को अच्छे से सुना है तो इसको आप लोग बहुत आराम से अटेम्प्ट कर पाओगे। पहला क्वेश्चन, एमटीपी एक्ट अमेंडमेंट, मतलब एमटीपी अमेंडमेंट एक्ट 2021 वाला अभी पास किया गया है। अच्छा, यहाँ पर पास जब इसको किया तो इसने कौन से वाले अमेंडमेंट, कौन से वाले एक्ट के अंदर अमेंडमेंट किया है? तो पुराने वाले एक्ट का नाम लिखना नीचे कॉमेंट सेक्शन में। बीएसएफ कब लाई गई थी नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हो। जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उन्होंने नोटिफिकेशन इशू किया है कि जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है उनकी पावर्स को बढ़ा दिया जाएगा। उनकी पावर्स को कितना बढ़ाया गया है असम, वेस्ट बंगाल और पंजाब वाले रीजन में नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हो। साल 2011 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने बैन किया था एंडोसल्फान को, पूरे भारत के अंदर बैन कर दिया था। एंडोसल्फान से क्या दिक्कत देखने को मिल सकती है नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताना। एपीजे अब्दुल कलाम जी का जन्म कब हुआ था और कहां पर हुआ था? तमिलनाडु के अंदर एक जगह है वहां हुआ था, नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हो। एडोलेसेंट जो व्यक्ति होते हैं, एडोलेसेंट जो बच्चे होते हैं, वो कौन सी ग्रुप, मतलब कौन सी एज से कौन सी एज तक के बच्चों को काउंट किया जाता है एडोलेसेंट के अंदर, ये आप बता सकते हो। प्लस उसके बाद क्लाइमेट रेजिलेंस इंफॉर्मेशन प्लानिंग, मतलब क्रिस्पैम, ये वाला मतलब आंसर आप लोगों को दिख ही रहा होगा, जो ये क्रिस्पैम है यानी क्रिस्पैम टूल अभी किसी स्कीम के अंदर लाया गया है, वो स्कीम कौन सी है नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग नाम बताओगे, नाम के साथ साथ उस स्कीम के फायदे भी आप लोग बता सकते हो। उसके बाद यहाँ पर लास्ट क्विज यह है, one of the largest work guarantee scheme, मतलब दुनिया की सबसे बड़ी गारंटी प्रोग्राम स्कीम कौन सी है, आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में इसका भी आंसर दे सकते हो। सारे आंसर मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करवा रखे हैं, लेकिन आंसर मत देखना, अपना यहाँ पर आंसर देना। देखते हैं किस प्रकार से आपने क्वेश्चन को सुना है। साथ ही साथ मेंस का क्वेश्चन आप लोगों के लिए तैयार है, वो मैं आप लोगों को समझा चुका हूं, उसको भी अटेम्प्ट करना है। और इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।